उदर बड़ी खबर आई मद्ध्रदेश से वहां ड्राइवर पर भड़कने वाले शाजापुर के कलेक्टर पर मद्ध्रदेश सरकार ने बड़ी कारवाई की मुख्यमंत्री मोहन यादव ने शाजापुर के कलेक्टर किशोर कन्याल को अटा दिया शाजापुर के कलेक्टर ने जिले के ड्राइवरों की एक बैठक बुलाई थी और आरोप है कि उस बैठक में उन्होंने एक ड्राइवर से अभद्र भाषा में बात की थी बाद में इस बातचीत का एक वीडियो भी वाइरल हो गया और ये पूरा मामला मद्द प्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव तक पहुँच गया उन्होंने इस मामले पर ताबर तोड आक्शन लिया और राज्ज के शाजापुर जिले के कलेक्टर किशोर कन्याल को हटा दिया शाजापुर के कलेक्टर किशोर कन्याल ने एक दिन पहले जिले के ड्राइवरों की एक बैठक बलाई थी और उसी बैठक में शाजापुर के कलेक्टर किशोर कन्याल की एक ड्राइवर से बहस हो गई थी इस वहस का वीडियो भी वाइरल हो गया और वीडियो में शाजापुर के कलेक्टर एक ड्राइवर पर बुरी तरह भढ़कते नजर आये उनका पारा इतना चड़ा कि उन्होंने उस ड्राइवर से उसकी आउकात पूझ डाली इस बैठग में कई ड्राइवर मौझूद थे शाजापुर के कलेक्टर के बगल में पुलिस अधिकारी भी बैठे थे एक दूसरा अधिकारी तो लगातार उनसे बात भी कर रहा था इन सब के बीच किशोर कन्याल कड़े शब्दों में ड्राइवरों को समझा रहा थे लेकिन तभी एक ड्राइवर ने बीच में ही उन्हें टोक दिया फिर क्या था बात का बतंगर बन गया ड्राइवर के टोकते ही कलेक्टर किशोर कन्याल का पारा सात्वे आस्वान पर पहुँच गया और बैठक में मौझूद सभी लोगों का ध्यान कलेक्टर को टोकने वाले ड्राइवर पर चला गया इस बहस का वीडियो बनाने वाले ने भी कैमरा उस ज्राइवर की ओर घुमा दिया क्योंकि जैसे ही क्लurityर उस पर भड़के वो घबरा गया क्लिक्तर उसे उंगली दिखा दिखा कर डाट रहा था और वो हाथ जोड़ कर खड़ा था लेकिन कलेक्टर का गुस्सा कम नहीं हुआ ये देखकर वो इतना घबरा गया कि हाथ जोड़कर माफी बागने लगा बहस के बीच एक पुलिस वाला आगे आया और ड्राइवर को समझा बुझा कर अपनी सीट पर बठाने लगा एक तरफ पुलिस वाला ड्राइवर को बिढ़ाने की कोशिश कर रहा था दूसरी और किशोर कन्याल लगातार बोलते जा रहे थे ड्राइवर भी डरते डरते ही सही लेकिन उनको जवाब दे रहा था ये सारी बहस इसलिए हुई क्यूंकि शाजापूर के कलेक्टर ने घुस्से में आकर एक ड्राइवर से उसकी अवकात पूछ की और देखते ही देखते है पूरी बैठक का माहौल ही खराब हो गया और प्रदर्शन को उगर होने से रोकने के लिए शाजापूर कलेक्टर ने ये बैठक बुलाई थी लेकिन उनके एक ड्राइवर से उसकी अवकात पूछने पर पूरी बैठक का माहौल ही बिगड़ गया कलेक्टर किशोर कान्याल की बातें सुनकर भड़के ड्राइवर को उसकी सीट पर बिठाने में पुलिस वाले को खुब मेहनत करनी पड़ी वो बार बार उकात वाली बात पर आपत्ती जताता रहा इसी बीच इस सारी बहस का वहां मौझूद दूसरे लोगों ने वीडियो बना लिया लेकिन ना ड्राइवर चुबो रादाया और ना ही कलेक्टर किशोर कन्याल पुलिस वाला भी बहस रोकते रोकते ठक गया इसके बाद आसपास मौझूद लोगों ने भी बुलना बन कर दिया और एक वक्त ऐसा आया जब केवल कलेक्टर और ड्राइवर की बहस हो रही थी और बैठक में मौझूद बाकी लोग हाथ पर हाथ रखकर ये सारा तमाशा देख रहे थी यही नहीं कलेक्टर की बाद सुनकर बहस करने वाले ड्राइवर ने वहां मौझूद दूसरे वीडियो में दिखाया कि बहस के दौरान ड्राइवर के नजदीक खड़ा एक शक्स लगातार उसका वीडियो बनाता रहा जबकि एक दूसरे ड्राइवर ने पुलिस वाले की मदद करते हुए उस ड्राइवर को बिठाने की कोशिश की और थोड़ी देर बाद कलेक्टर के त में कलेक्टर के नर्म हुए तेवर भी दिखे बहस करने वाला ड्राइवर भी आखरकार अपनी सीट पर बैठी गया कलेक्टर ने भले ही बाद में बाद समालने की कोशिश की लेकिन इससे पहले बोली गई उनकी बातें मद्द प्रदेश के मुक्यमंतरी मोहन यादव को पसंद नहीं आई ड्राइवर से अभद्र भाषा में बात करने की वज़े से शाजापूर जिले के कलेक्टर किशोर कान्याल को हटा दिया गया मद्द प्रदेश के मुक्यमंतरी मोहन यादव ने इस घटना पर आक्शन लेते हुए नर्सिंगपूर जिले के कलेक्टर को शाजापूर का कलेक्टर बना दिया और किशोर कन्याल को उनकी भाषा की वज़े से हटा दिया गया